Good morning guys, happy Republic Day to all of you. और अभी मैं जस्ट नहा के आ गई हूँ और ग्यारह बजने वाले हैं और मैं ब्लॉग की अपनी शुरुआत कर रही हूँ। यहाँ पूजा रूम में ही बैठी हूँ, पूजा वूजा कर ली हूँ मैं, आपको दिखाती हूँ पूजा करके। ये देखिए मेरा पूजा हो चुका है, मंदिर में मैंने पूजा वूजा कर लिया है। बाकी अब मैं किचन में जाती हूँ, खाना को भोग लग गया है। तो मैं बनाने वाली हूँ आज चने और उड़द की दाल, जिसके लिए मैंने चने और उड़द को पहले से ही भिगो के रख दिया था। और अब मैं इसमें सिर्फ अदरक और हल्दी नमक डाल के सिर्फ बॉईल करूँगी, फिर इसका तड़का लगाऊँगी। और आज है Republic Day, तो happy Republic Day to all of you my YouTube family. और बहुत ही बड़ा दिन है हमारे लिए आज। तो आज मैं बनाने वाली हूँ, मतलब हस्बैंड जलेबी लेके आए हैं, तो आज हम लोग नाश्ता तो जलेबी से ही करेंगे और खाना बस बनाना स्टार्ट करने वाली हूँ मैं। तो आज मैं बना रही हूँ आलू गोभी की सब्ज़ी और उड़द और चने की दाल, और साग मैंने कल बनाया था तो उसको भी फ्राई करूँगी मैं, और साथ ही साथ चटनी और दाल और चावल, सॉरी रोटी और चावल भी। <laughs> तो चलिए फिर ठीक है, मैं रेसिपी शेयर नहीं करूँगी, बाकी मैं इवनिंग का भी ब्लॉग आप लोगों के साथ शूट करूँगी, शेयर करूँगी। तो चलती है फिर मिलती। तो गाइज़ हम बस अब यही नाश्ता करने वाले हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, मेरे यहाँ बहुत सारा जलेबी और बहुत सारे लड्डू आए हैं। आप लोग भी आइए, खाइए, इंजॉय कीजिए हमारे साथ।
जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत। तो मेरे हस्बैंड अभी जस्ट ऑफिस से ही आए हैं, तो हम लोग बस अभी बैठ के नाश्ता करने वाले हैं। बाकी जो lunch बनाऊंगी मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगी मैं। तो चलिए फिर पहले जलेबी खा लूँ, उसके बाद बातें करूँगी। और यहाँ अथर्व तो काफ़ी एक्साइटेड हो रहा है। कल अथर्व की एक्टिविटी थी और हमने दोनों ने पार्टिसिपेट किया था।
हमने बड़ा अच्छा करा, देखो क्या होता है गाइस।
हम्म, देखो क्या होता है। सिंगिंग कंपटीशन था तो हम दोनों ने पार्टिसिपेट किया था। और किस किस को खाना है जलेबी, तो अरे पहले ये कान्हू को भोग लगाने दो, तो इसमें मैं पहले कान्हा को भोग लगा लूँगी।
हमको खाना
चलो जलेबी तो उसने जूठा कर दिया है और मैं लड्डू का भोग लगा दूँगी अपने कान्हा को। तो चलिए फिर मैं देखती हूँ आगे क्या क्या शेयर कर सकती हूँ आप लोगों के साथ। तो मिलती हूँ मैं थोड़ी देर में।
तो गाइस देखिए इतने सारे लड्डू, इतने सारी जलेबियाँ आई हैं मेरे यहाँ। और हर जैसे इंडिपेंडेंस डे पे भी ये लेके आते हैं बहुत सारी स्वीट्स, और Republic Day पे भी लेके आते हैं। तो ये जब ऑफिस गए थे फ्लैग होस्टिंग के लिए तो उधर से आते वक्त ले आए थे। तो आज का नाश्ता तो हमारा यही होगा। तो आइए आप लोग भी खाइए और इन्जॉय कीजिए हमारे साथ जलेबी। और और ये जो जलेबी है ना शुद्ध घी की है, ये बहुत टेस्टी और बहुत अच्छा मतलब हेल्दी भी है, इसमें और ऑयल यूज़ नहीं किया हुआ है। तो ये देखिए जो मैंने दही जमाई है घर में खुद से जमाई हुई है। तो इस दही, जब भी आप जलेबी खाइए तो दही के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। क्योंकि इसमें मैंने जो दही जमाई है ना, सारी मलाई निकाल के बस उसमें मैंने दही बनाई है इसकी और अब बस हम लोग जा रहे हैं दही और जलेबी इंजॉय करेंगे और उसके बाद से फिर मैं lunch बनाऊँगी और फ़िलहाल तो अब हम हम लोग सब लोग बैठ के यहाँ पे एक साथ खाएँगे जलेबी, दही और लड्डू। <laughs> तो चलिए आप लोग भी आ जाइए हम लोगों के साथ।
सो गाइज़ मैं तो जा रही हूँ अपना जलेबी खाने। आप लोग भी आ जाओ, खाओ जलेबी हमारे साथ, बहुत टेस्टी है और ये बहुत कहाँ शंकर स्वीट्स यहाँ पे बहुत फ़ेमस है उसका ही है ये, काफ़ी टेस्टी लगता है। तो बस हम लोग अब जा रहे हैं खाने, इसके साथ दही दही भी ले लूँ क्या? तो जलेबी के साथ दही ज़रूर खाइएगा, दही जलेबी बहुत बहुत टेस्टी लगता है। हाँ। Happy Republic Day to all of you dear friends.
ये गाइस देखिए, जैसे मैं आपको फ्लैग दिखा रही हूँ, ये लोग हमेशा जो है ना फ्लैग होस्टिंग करते हैं अपने टेरेस पे, चाहे इंडिपेंडेंस डे हो या Republic Day हो। और ये देखिए आज का मौसम थोड़ा सा अच्छा हुआ है, धूप अच्छी निकली हुई है, काफ़ी अच्छी धूप निकली है। तो ये अब मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि मैं छत पे आ चुकी हूँ, बहुत सारे कपड़े धुले हैं आज मैंने और मुझे यहाँ पे वॉइस ओवर करना पड़ रहा है क्योंकि बच्चे यहाँ पे खेल रहे हैं तो बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, इसलिए मैंने वॉइस ओवर किया है। तो ये है मेरा अभी दोपहर का रूटीन जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। और मैंने lunch का भी कुछ मतलब वही नॉर्मल जो lunch बन, बनाते हैं सिर्फ वही बनाया है जैसा कि मैंने बताया आपको। तो मैं अब नाइट में क्या बनाऊँगी वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और अब मैं जाती हूँ नीचे और lunch वंच कर लेंगे और फिर मैं आप, आपको आपके साथ इवनिंग का व्लॉग जो है ना शेयर करूँगी। तो देखिए मैं आ चुकी हूँ अब किचन में। अब मैं ये शाम की प्रिपरेशन कर रही हूँ क्योंकि हस्बैंड को जाना है ऑफिस, आठ बजे की इनकी ऑफिस है नाइट में और ये सात बजे के करीब मैं बना रही हूँ डिनर फटाफट। और मैं बना रही हूँ पनीर की सब्ज़ी और बिल्कुल सिंपल सी पनीर की सब्ज़ी बनाऊँगी और ताम झाम ज़्यादा नहीं करूँगी क्योंकि जल्दी बनाना है। तो यहाँ पे मैं ग्रेवी के लिए जो है ना मसाले फटाफट ग्राइंड करने के लिए डाल रही हूँ मिक्सर में। और यहाँ है पनीर और मैं इसके साथ साथ बनाऊंगी चावल के आटे की रोटी। तो गाइज़ मुझे इतना पसंद है चावल के आटे की रोटी और सब खाते हैं मेरे घर में, मेरे हस्बैंड, मेरा बच्चा, सब लोग खाते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं पनीर की सब्ज़ी बना रही हूँ, फटाफट बनाऊँगी मैं। रेसिपी शेयर नहीं कर रही हूँ आप लोगों के साथ, सिंपल सा पनीर बना रही हूँ जिसमें मैंने ये तेल डाल दिया, जीरा डाल दिया, हरी मिर्च डाल दी और, और इसके साथ ही साथ मैंने इसमें डाल दिया है तेज पत्ता। और साथ ही जो मैंने इसमें एकदम से क्विक बनने वाला जो है ना आ, मसाला रेडी कर लिया है जिसको बस फ्राई करके और बस पनीर बन जाता है। बहुत टाइम नहीं लगता इस इस तरह से पनीर बनाने में। ये जो मसाला मैंने रेडी किया है बस इसको अच्छे से फ्राई कर दूंगी और उसकी ग्रेवी बन जाएगी और मेरा जो है पनीर बन के रेडी हो जाएगा। और साथ ही साथ मैं बनाऊंगी चावल के आटे की रोटी। तो गाइस चावल के आटे की रोटी की मैं बताऊँ बात तो ना, चावल के आटे की रोटी मुझसे अच्छे से बनती नहीं थी, बट अब मैं जब से मैंने बनाना मतलब अच्छे से आ, सीख लिया है ना तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और ये लेके आए थे, मिल से ही लाए थे, जो बहुत टेस्टी था। और यहाँ मेरा पनीर जो है ग्रेवी में बड़े प्यार से जा रहा है <laughs> और ये काफ़ी टेस्टी भी बना था। मैंने जैसा सोचा था कि मतलब बहुत सिंपल बनाया था लेकिन टेस्टी बहुत बन गया था। तो ये देखिए मेरा पनीर जो है बन के रेडी हो चुका है। और अब मैं बनाऊंगी आटे, जो चावल का आटा है ना उसको उसका डो बनाऊँगी। पहले जैसे डो बनाती थी तो गर्म पानी से बनाती थी, लेकिन अब तो मैं नॉर्मल पानी से ही उसका डो बना लेती हूँ। ये गया गरम मसाला और बस सब्ज़ी बनने के लिए रख दी है मैंने। अब थोड़ी सी इसकी ग्रेवी जो है ना थिक हो जाए, फिर ये सब्ज़ी बन के रेडी हो जाएगी। तो ये देखिए बस सिंपल सा है इसमें। इस पनीर, ऐसे पनीर बनाने में मुझे बिल्कुल टाइम नहीं लगता क्योंकि कई बार मैं मसाले भी ऐसे बना के रख देती हूँ, लेकिन आज मैंने जो पनीर बनाया है ना वो काफ़ी टेस्टी बना था सिंपल में ही। तो ये देखिए चावल का आटा और इसका मैं बना ली हूँ डो और ये अब बनाऊँगी मैं यहाँ पे रोटी। और ये देखिए ऑलमोस्ट जो है ना मेरी सब्ज़ी बन के रेडी हो चुकी है, थिकनेस इसकी काफ़ी अच्छी हो गई है।
तो गाइज़ अब तो ये मेरी सब्ज़ी बन चुकी है और मैं बनाने वाली हूँ रोटी।
तो अब ये बन के रेडी हो चुका है। तो अब मैं यहाँ पे बनाऊँगी चावल के आटे की रोटी, जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि रोटी अगर आटे की होती है वो भी अच्छी लगती है।
तो आज मैं बना रही हूँ चावल की रोटी।
और ये जो चावल के आटे की रोटी है ना, ये नया जो चावल होता है ना उसका आटा है। और पहले तो मुझसे बनती ही नहीं थी गाइज़, मैं बनाती थी और नीचे आधी रोटी हाथ में रह जाती थी और आधी <laughs> नीचे चली जाती थी, लेकिन अब बिल्कुल अच्छे से मैं बना लेती हूँ। तो हस्बैंड को खाने के लिए दे दिया है मैंने और गरम गरम बस रोटी में घी लगा के और सब्जी और सैलड दे दिया है उनको खाने के लिए। और यहाँ मैं अपनी रोटी गरम गरम उनको खिला रही हूँ। तो बस ये था आज का मेरा ब्लॉग। बहुत ज़्यादा कुछ दिखाया नहीं है इसमें, मैंने रेसिपी शेयर नहीं की है। बस ये था कि आज मैं ब्लॉगिंग था मेरा, तो आज मैंने ब्लॉग ही आप लोगों के साथ शेयर किया है। तो कैसी लगी ये वीडियो बताइएगा ज़रूर। और बस यही है, अभी मैं दिखाने वाली हूँ आप लोगों को कि मेरी रोटी जो चावल की रोटी है ना वो फूल अच्छे से फूल जा रही थी। तो बस वीडियो अच्छी लगी होगी तो like comment share and subscribe कीजिएगा। Bye bye.